नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे YouTube channel में। दोस्तों, कभी मत छोड़ना इस औरत का साथ, क्योंकि कुम्भ राशि के जातकों के जीवन में इस औरत का साथ मिलने से हर कामयाबी की प्राप्ति होंगी। दोस्तों, वह कहते हैं ना, औरत का साथ होने से आपकी जिंदगी बहुत ही बेहतरीन होती है। वहीं अगर औरत चाहे तो जीवन को नरक भी बना सकती हैं। आजकल भले ही महिलाएं आत्मनिर्भर हो चुकी हैं, खुद बाहर निकलकर पुरुषों के साथ कार्य कर रही हैं, इसके बावजूद घर को संभालने जैसे गुण उनके सिवा और किसी में नहीं पा सकते। ऐसे ही कुछ पुरुष भी उनके साथ होते हैं। आइए जानते हैं ऐसे वो कौन से गुण हैं जो कि सिर्फ ऐसे गुण महिलाएं नहीं होती हैं जो कि कुम्भ राशि के जातकों को राजा बना देंगी। अगर ऐसे कुम्भ राशि के जातक अगर साथ हैं तो आपके सखी हैं, वो औरत आपका दोस्त हैं, या फिर वे आपके पत्नी के रूप में, बहन के रूप में, माँ के रूप में, कोई भी किसी भी रूप में अगर वह औरत आपके साथ हैं तो वह आपकी जिंदगी को सुधारने में आपको जीवन में कभी प्रकार के कोई भी कमियों को नहीं रखेंगे। आपके जीवन में हर प्रकार के खुशियां भी आपको प्राप्त होंगी। इसलिए आप इस वीडियो को गौर से सुनें ताकि उस औरत की पहचान कर सकें और आप उस औरत का कभी भी हाथ कभी भी साथ नहीं छोड़िए, क्योंकि उस औरत का साथ ही आपको जीवन में कामयाबी दिलवाएगा, दर दर की ठोकरों से बचाएगा। तो दोस्तों, ये वीडियो ध्यान से देखिए। चलिए शुरू करते हैं। उससे पहले आप सभी से अनुरोध है, इस वीडियो को अंत तक अगर आप देख सकते हैं तो इस वीडियो को जरूर देखें, क्योंकि आपको अवश्य ही कुछ न कुछ लाभ वीडियो को देखकर जरूर मिलेंगे। सर्वप्रथम इस वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर नारा लगाएं, ताकि संकट की स्थितियों में माता रानी आप सभी की रक्षा करें। तो दोस्तों, ये वीडियो गरुड़ पुराण पर आधारित होंगे। हम आपको किसी औरत अथवा पत्नी, माँ, बहन गुण बताने वाले हैं। ऐसे पत्नी या आपके जिंदगी में यूं समझ लीजिए कि अगर इनका साथ आपको मिल जाए तो आप देवताओं में राजा इंद्र के समान हो जाएंगे, भाग्यशाली हो जाएंगे। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा। शास्त्रों में नर और नारी को जीवन रथ के दो पहिए कहा गया है। विवाह के बाद पत्नी अपने पति की अर्धांगिनी बन जाती हैं। साथ ही साथ फेरों के द्वारा जो वचन दिया जाता है उनके मूल में पत्नी का सम्मान, गरिमा का आदर करना। विभिन्न शास्त्रों में पति और पत्नी के कर्तव्य के बारे में ऐसे अनेक बातें कही गई हैं। इसी प्रकार गरुड़ पुराण में भी पत्नी के बारे में वर्णित किया गया है, वह स्त्री के बारे में वर्णित किया गया है, महिलाओं के बारे में वर्णित किया गया है। इस शास्त्र के मुताबिक जिस पत्नी में यह गुण होते हैं उसका पति देवताओं के राजा इंद्र के समान भाग्यशाली माना जाता है। कहा गया है कि जिस पत्नी में घर के कार्य को करने के गुण होते हैं, यानी कि साफ सफाई, भोजन बनाने में, घर की सजावट, निर्धारित कार्य करने में, घर का कुशल संचालन, वस्तु की जिम्मेदारी को निभाने में और अतिथियों का आवभगत आदि करने में जो स्त्रियां निपुण होती हैं, ऐसी पत्नियों का पति इंद्र के समान भाग्यशाली माना जाता है। उसके जीवन में मन मुताबिक सफलताएं मिलती हैं। ऐसी पत्नियों के कारण भी उसके सारे सपने पूरे होते हैं। इस लोक से अधिक लोगों का आगे कहना है कि यदि पत्नी व्यक्ति के प्रेम पूर्वक बोलने यानी मधुर वचन बोलने और पत्नी के बीच प्रेम पूर्वक बोलचाल की भाषा से यानी घर के सदस्यों के साथ अच्छे संबंधों का होना, मेहमानों के साथ साथ योग्य होना और आदर सत्कार करना, प्रेम से व्यवहार करने वाले निश्चित रूप से वह पुरुष भाग्यवान होता है। शास्त्रों में मीठा बोलने वाले को महान गुण में माना गया है। अगर गृहिणी अच्छे स्वभाव के साथ ही विशेष रूप से मीठे बोलती हैं, लोगों का सत्कार करती हैं तो ऐसे घर परिवार में खुशियों का वातावरण होता है, जहाँ लोग वार्तालाप में एक दूसरे के साथ कटु शब्द का प्रयोग करते हैं, गाली गलौज करते हैं, एक दूसरे के साथ मारपीट करते हैं, वहाँ घर के समृद्धि के बजाय नर्क समान हो जाता है। इन दोनों के साथ ही जो महिलाएँ विशेष रूप से अपने पतियों के साथ हर कदम पर साथ मिलाकर कार्य करती हैं, पत्नियों का हर कदम पर सहयोग करती हैं। अपनी सहमति से कार्य करने वाले ऐसे पुरुषों का हमेशा अपने आप को भाग्यवान समझना चाहिए। पति पुराणे में गरुड़ पुराण में कहा गया है कि महिलाएँ अपने पति की आज्ञा का उल्लंघन नहीं करती हों और ऐसी कोई भी ना कार्य करती हों जिससे कि उसे पति को दुख हो या उसके पति का कोई विशेष रूप से अनादर हो। ऐसे में ऐसी महिलाएँ बहुत ही भाग्यशाली होती हैं, ऐसी माँ, ऐसी बहन भी बहुत ही भाग्यशाली होती हैं। जिससे कि आपको बता दें कि ऐसे में विशेष रूप से इन महिलाओं का साथ कभी भी जीवन में नहीं छोड़ना चाहिए। इसी के साथ आपको बता दें कि वह ऐसा कार्य न करे जिनसे कि पत्नी का सम्मान को ठेस पहुँचे, उसका अनादर हो। कोई भी ऐसा कार्य न करे जो एक दूसरे की प्रगति में बाधा बने, जो एक दूसरे की प्रगति के साथ साथ एक दूसरे की प्रशंसा के लिए हमेशा कार्य के लिए तत्पर हों। ऐसे में गरुड़ पुराण में पत्नी के विशेष रूप से दर्जा दिया गया है। इसी के साथ साथ कुम्भ राशि के जातकों को बताना चाहेंगे कि गरुड़ पुराण के चतुर्थ गुण में धर्म पालन को स्थान दिया गया है। उसके अनुसार जो पत्नी जीवन में पति और उसके परिवार के हित के लिए कार्य करें, जीवन में सुख साधनों को विशेष रूप से अंकित करें और सुखों को कर्मों का स्थान दे और अपने धर्म का पालन करे, उसका पति अपने आप को देवताओं के इंद्र इंद्र के समान भाग्यशाली होते हैं। समय निश्चित रूप से किसी न किसी औरत में पाए जाते हैं। यह गुण ज़रूर किसी न किसी औरत में पाए जाते हैं। वह परिवार को सक्षम बनाने में और सुखी बनाने में सक्षम होती हैं। साथ ही मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि आप चाहे शिक्षा के क्षेत्र में हो, आर्थिक स्थिति के क्षेत्र में हो, आपको उनके साथ काम आता है, वह किसी न किसी गुण में आपको इस समय विशेष सम्मान देती हैं। आपको सम्मान देने के साथ साथ आपका हर कदम पर साथ देंगे। वह चाहे आपका मित्र हो, आपका भाई हो या आपका कोई सखेली हो, वह आपको पवित्रता के साथ आपको कार्य करे। उन्हें महिलाओं का सम्मान देना विशेष रूप से ज़रूरत होता है। मित्रों, आप लोगों को बताना चाहेंगे कि जब कोई स्त्री और आपके पति पूर्ण रूप से समर्पित होती रहती हैं, इसलिए समझिए कि बहुत ही भाग्यशाली हैं, क्योंकि वो स्त्री आपके घर की स्थितियों को संभालेंगे, भले ही कितनी मुसीबत क्यों ना आए। दोस्तों, एक आदर्श रिश्ता यही कहलाता है। जब लोग अपने आप पर ध्यान न देकर अपने साथी की इच्छा को महत्व देते हैं। दोस्तों, ऐसा एक साथ हमेशा जीवन में नहीं छोड़ना चाहिए, चाहे कठिन से कठिन स्थितियां हों, किसी भी छोटी बड़ी गलतियां होने पर वे अपने साथी पर पूरा दोष न देकर वे अपने आप पर दोष ले लेती हैं। ऐसी महिलाओं का, का कभी भी साथ नहीं छोड़ना चाहिए। आप लोगों को बता दें कि आप लोगों के जीवन में कई प्रकार की मुश्किलें, कई प्रकार की समस्याएं और दुख तकलीफों से भी इन महिलाओं का होना आपको छुटकारा दिलवाएगा। आप सफलता के नए कीर्तिमान को स्थापित करेंगे। एक आदर्श पति और पत्नी और एक आदर्श जोड़े के रिश्तों में ही एक दूसरे की सोच को अनादर कभी भी नहीं करते हैं। पत्नी अपने पति के कारण पत्नी अपनी इच्छाओं को झोंक देती हैं। वे स्त्रियों को बराबर समझते हैं और स्त्रियों को वे सोच के आधार पर व्यवहार करने पर छूट देते हैं, उनका साथ देते हैं। ऐसे पुरुष ही आदर्श पुरुष कहलाते हैं। वहीं दोस्तों, एक आदर्श पत्नी का बोध नहीं होता है। वो काम काजों को बोझ न करके, घर की आलस्य को न करके सारे के सारे कार्य को दिल से करती हैं। पति को घर, पति के घर को ही अपना घर समझती हैं। तो ऐसी पत्नी के साथ पाने वाले व्यक्ति जीवन में हमेशा तरक्की करते हैं और इसके साथ दोस्तों की जिम्मेदारी को संपूर्ण निभाते हैं। हमेशा मान सम्मान करने वाले, सुख साधनों में हर प्रकार के घर को चलाने वाली ऐसी महिलाओं को साक्षात गरुड़ पुराण में देवी कहलाती हैं। तो मित्रों, अगर आपके जीवन में भी ऐसी महिलाएं हैं तो आप कभी भी उसका साथ बिल्कुल भी न छोड़ें। आपका दिन बेहतर बने इसके लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। आपका दिन शुभ हो, मंगलकारी हो। जय मां विंध्यवासिनी।